नमस्कार दोस्तों, प्रियास किचन में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आपको पता ही चल गया होगा, आज हम आपके लिए लच्छा पराठे की recipe लेके प्रस्तुत हूँ। तो आज हम ये पराठा बहुत ही पसंद किया जाता है, तो आज हम lachha paratha बनाएँगे। तो आइए चलते हैं हम अपना lachha paratha बनाने के लिए। सबसे पहले हम आटे गूँथने के लिए एक बर्तन ले लेंगे, इसमें हम आटा डाल देंगे। आटे, आटा डालने के बाद इसमें थोड़ा सा हम नमक डालेंगे। नमक डालने के बाद इसे हम अच्छी तरीके से मिला देंगे। अब हम इसमें आटा गूँथने के लिए पानी डालेंगे। याद रहे हमें आटा सख्त गूंदना है, ज़्यादा पतला नहीं, ज़्यादा सॉफ्ट नहीं गूँथना है। अच्छी तरीके से हम आटे को मल लेंगे। हमारा लगभग आटा गूँथ के तैयार है। आटे को हम अच्छी तरह से मल लेंगे। अब हम इसमें एक चम्मच घी या तेल डालकर दो से तीन मिनट के लिए आटे को अच्छी तरह से और मल लेंगे। इससे क्या होगा, हमारे पराठे बहुत ज़्यादा सॉफ्ट बनेंगे, बहुत अच्छे बनेंगे। इससे एक अच्छी सी बाइंडिंग आ जाती है आटे में हमारे में। तो हमारा आटा गूँथ के तैयार हो चुका है। तो हम इसे रेस्ट करने के लिए कम से कम पंद्रह मिनट के लिए इसे एक साइड में रख देंगे। हमारे आटे को रेस्ट करते हुए पंद्रह मिनट का समय हो चुका है। अब हम इसमें से एक लोई तोड़ लेते हैं। लोई हमें लगभग इतनी तोड़नी है और लोई को हम गोल कर लेते हैं। अब हमें किसी प्लेटफॉर्म, अब हमें इस प्लेटफॉर्म पर रख देना है लोई को पराठा बेलने के लिए। हम एक रोलिंग की मदद से, बेलन की मदद से पहले एक हम इस लोई की पतली सी रोटी बेल लेंगे। हमें रोटी को बड़ा पतला बेल के तैयार करना है। रोटी हमारी ज़्यादा जितनी पतली होगी इतनी अच्छी है। लगभग हमने इतनी पतली रोटी बेल कर तैयार कर ली है। अब हम इस पर थोड़ा सा घी या तेल लगाएंगे, इसको अच्छी तरह से फैला देंगे। और फिर हमने फैला लिया है अच्छी तरह से रोटी पे लगा हुआ घी। थोड़ा सा हम इसमें सूखा आटा छिड़केंगे। अब आटा छिड़कने के बाद में हमें इस रोटी की प्लेट्स बनानी है। आप देख रहे होंगे video में हमें इस तरीके से रोटी को उठाना है और छोटी-छोटी इसकी प्लेट्स बनानी है। इसी से हमारा, इन प्लेटों से ही हमारा लच्छा बनकर तैयार होता है पराठे के अंदर। लगभग हमारी रोटी में प्लेट्स डल चुकी हैं। अब हम इसे ऐसे फोल्ड कर लेंगे जैसे आपको video में दिख रहा है। हमें इसी तरीके से इसको फोल्ड कर लेना है। अब हम थोड़ा सा इस पे सूखा आटा लगाएंगे। हमने थोड़ा सा इस पे सूखा आटा लगा लिया है। अब हमें इस पे, अब हमें इसे बेलन की मदद से हल्के हाथों से, याद रहे हमें इसमें ज़्यादा प्रेशर नहीं लगाना है, हमें बिल्कुल एकदम हल्के हाथों से इसे बेल कर तैयार कर लेना है। अब हम गैस चालू कर लेते हैं। हमने गैस पे तवा रख दिया है गर्म होने के लिए। लगभग हमारा तवा गर्म होकर तैयार है। अब हम इस पे बिला हुआ अपना पराठा डाल देंगे। याद रहे गैस का फ्लेम हमेशा मीडियम रखना है। पराठा हमारे एक तरफ से सिक चुका है। परा-, अब हम पराठे के ऊपर घी लगाएंगे।
हमने घी लगा लिया है अच्छी तरीके से। अब हम पराठे की थोड़ी साइडों में भी घी लगा देंगे, इससे क्या होंगे, हमारे किनारे अच्छी तरह से सिक जाएँगे। पलट के हमने दूसरी तरफ़ भी घी लगा लिया है। हमारा पराठा देख रहे हैं आप, एक घी लगाते के समय ही बिल्कुल एकदम खिले खिले इसमें लच्छे आने स्टार्ट हो गए हैं। हमारा पराठा कितना अच्छा सुनहरा बनकर सिक कर तैयार हो गया है। लगभग हमारा पराठा बनकर तैयार है, सिक कर तैयार है। आप देख रहे होंगे कितने अच्छे खिले खिले लच्छे तैयार हुए हैं। अब हमारा पराठा सर्व करने के लिए तैयार है।